Hello everyone, welcome to my channel. You are watching English Study. Hey everyone, आज की इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं 50 English sentences, वो भी law से रिलेटेड यानी कानून से रिलेटेड। ओके, तो अगर आप ये सीखना चाहते हैं वीडियो देखते रहिए। उस पर खून का इल्ज़ाम लगाया गया। He was accused of murder. Accused यानी इल्ज़ाम लगाना, दोषी ठहराना, जिसने कोई क्राइम किया हो, और मर्डर यानी खून, हत्या। He was accused of murder. वह दो दिन से जेल में रहा। He was in the police lockup for two days. Jail यानी पुलिस लॉकअप। आप सिंपली लॉकअप कह सकते हो, लेकिन जब आप पुलिस लॉकअप कहोगे तो उसका सीधा अर्थ है जेल। उन्होंने इस घटना की सूचना पुलिस को दी। He reported this incident to the police. Report करना यानी सूचना देना। He reported this incident to the police. उन्होंने इस घटना की सूचना पुलिस को दी। इंसिडेंट यानी घटना। नेक्स्ट, आरोपी को बरी कर दिया गया। The accused was acquitted. Acquitted यानी बरी करना, छोड़ देना, और अक्यूज्ड यानी जिस पर आरोप लगाया गया है, जिसने कोई क्राइम किया है, किसी ने कोई दोष किया है, वो। The accused was acquitted. वह फरार हो गया। फरार हो गया मतलब पुलिस की गिरफ्त से भाग गया अवैध रूप से। वह फरार हो गया। ही एब्सकॉन्डेड। एब्सकॉन्डेड का अर्थ होता है फरार, ठीक है, वह फरार हो गया। ही एब्सकॉन्डेड। नेक्स्ट, उसे जमानत पर रिहा कर दिया गया। जमानत यानी bail. He was released on bail. Release यानी छोड़ देना, रिहा कर देना। He was released on bail. उसे जमानत पर रिहा कर दिया गया। शहर में अराजकता फैली हुई है। अराजकता का अर्थ होता है लॉलेसनेस, मतलब जहाँ पर कानून का पालन ना हो। Lawlessness prevails in the city. शहर में अराजकता फैली हुई है मतलब शहर में कोई भी कानून का पालन नहीं करता है। आपका कार्य गैर कानूनी है। Your act is illegal. Act यानी कार्य, जो आपने अभी कुछ भी किया है, कृत्य किया है, कार्य किया है, जो भी आपने एक्शन किया है वो अवैध है, गैर कानूनी है, इलीगल है। Your act is illegal.
इंसाफ का यही तकाजा है। जस्टिस डिमांडेड इट, मतलब ये तो न्याय की डिमांड है। इंसाफ का यही तकाजा है। जस्टिस यानी इंसाफ, न्याय। जस्टिस डिमांडेड इट। तुम मेरे गवाह हो। You are my witness. Witness का अर्थ होता है गवाह, जो आपके पक्ष में गवाही देता है, ठीक है, वो होता है गवाह। You are my witness. Now let's look at the next sentence. यह कानून के खिलाफ है। This is against the law. Against यानी खिलाफ, विरुद्ध, ठीक है, यह कानून के खिलाफ है। This is against the law. Okay, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट Sentence. वह निर्दोष है यानी he is innocent. He is innocent. Innocent यानी निर्दोष, ठीक है, और जिसने कोई क्राइम नहीं किया है, ही इज इनोसेंट। आप ही इंसाफ करें। It's for you to जज, मतलब अब आप ही हैं जो इंसाफ करेंगे। ज़्यादातर चीज़ें हम पुलिस या फिर जज से कहते हैं। It's for you to जज। ये सभी फर्जी दस्तावेज हैं। फर्जी यानी नकली। These are all forged documents. Document यानी दस्तावेज और फोर्ज्ड यानी फर्जी। These are all forged documents. उसने मेरे खिलाफ मुकदमा दायर किया। He filed a suit against me. आप सूट की जगह केस भी बोल सकते हैं। He filed a case against me. Case या सूट यानी मुकदमा, फाइल करना यानी दायर करना। वकीलों ने गवाहों से प्रश्न किए। The lawyers cross examined the witnesses. Cross examined यानी उनसे प्रश्न किए, उनको अच्छे से एग्जामिन किया। The lawyers cross examined the witnesses. आजकल मुकदमेबाजी बढ़ गई है। मुकदमेबाजी को इंग्लिश में कहते हैं litigation. Nowadays litigation is on the increase. Police मामले की जांच कर रही है। जांच करना यानी investigate. The police is investigating the matter. मैंने उनके खिलाफ आपराधिक मामला दर्ज कराया है। I have filed a criminal case against him. Criminal case यानी आपराधिक मामला, दोषिक मामला। I have filed a criminal case against him. Magistrate ने आरोपी को दोषी करार दिया, मतलब जो मजिस्ट्रेट है उन्होंने आरोपी को, अक्यूज्ड को दोषी बता दिया। The magistrate convicted the accused.
उसे मौत की सज़ा मिली। इसको इंग्लिश होगी he got a death sentence. Death sentence यानी मौत की सज़ा। He got a death sentence. उसे मौत की सज़ा मिली। ओके, अब देखते हैं हमारा अगला Sentence. ज्यूरी ने आरोपी के पक्ष में अपना फैसला किया, मतलब आरोपी के पक्ष में, आरोपी की भलाई में उस अपना फैसला लिया। The jury gave its verdict in favour of the accused. Favour यानी पक्ष में, अगर खिलाफ होता तो हम फेवर की जगह अगेंस्ट का यूज़ करते। Okay, the jury gave its verdict, verdict यानी अपना फैसला, in favour of the accused. हत्यारे को फांसी दे दी गई है। हत्यारा जिसने हत्या की हो, ठीक है, उसकी इंग्लिश होती है murderer. The murderer has been hanged. Hanged यानी उसको फांसी पर लटका दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट, कानून ना जानना कोई बहाना नहीं है। Ignorance of law is no excuse. मतलब ये कोई बहाना नहीं है कि आपको कानून नहीं पता था, ये आपकी लापरवाही है। Ignorance of law is no excuse. Excuse यानी बहाना, ठीक है। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट Sentence. न्यायाधीश ने चोर को सजा दी। न्यायाधीश यानी जज। द जज punished the thief. Thief यानी चोर, पनिश यानी सजा देना। द जज पनिश्ड द थीफ। न्यायाधीश ने चोर को सजा दी। ओके, नेक्स्ट, मुकदमे का क्या फैसला हुआ? What was the judgement in the case. Case यानी मुकदमा, जजमेंट यानी फैसला। What was the judgement in the case. मुकदमे का क्या फैसला हुआ? वह चश्मदीद गवाह है। He is an eye witness. Eye witness वो होते हैं जिन्होंने कोई क्राइम होते हुए देखा है, मतलब उनके सामने ही हुआ था वो सब, उनके आंखों के सामने, उन्हें हम कहते हैं चश्मदीद गवाह। He is an eye witness. वह कानून का पालन करने वाला व्यक्ति है। He is a law abiding man. Law abiding man मतलब जो लॉ का यानी कानून का पालन करता है, हमेशा लीगल कार्य ही करता है, ठीक है। He is a law abiding man. Okay, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट Sentence. न्याय में देर का मतलब अंधेर है। मतलब अगर न्याय में देर होती है तो उसका मतलब है कि न्याय नहीं मिलने वाला है। Justice delayed is justice denied. Delay यानी देरी, justice delayed is justice denied.
बचाव पक्ष के वकील ने मामले की अच्छी तरह से दलील की, मतलब अच्छी तरह से उन्होंने आर्ग्यू किया, बहस किया। The defence counsel argued the case well. The defence counsel यानी जो बचाव पक्ष के वकील थे, आर्ग्यूड द केस वेल, मामले की अच्छी तरह से दलील की। अपहरण अपराध है। Abduction is a crime. Abduction का अर्थ होता है to carry away a person forcefully, किसी व्यक्ति को जबरदस्ती खींचकर ले जाना, वो होता है अपहरण। अपहरण अपराध है। मेरे दोस्त को कल रात गिरफ्तार कर लिया गया। My friend was arrested last night. मतलब पिछली रात मेरे दोस्त को अरेस्ट कर लिया, गिरफ्तार कर लिया। अधिवक्ता ने उसे तत्काल जेल से रिहा करने की मांग की। अधिवक्ता यानी advocate. The advocate asked for her immediate release from jail. Release यानी रिहा करना, छोड़ देना, ठीक है। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट Sentence. उन पर महिला का बटुआ चोरी करने का आरोप था। He was accused of stealing the woman's wallet. Accused यानी आरोप, दोष, स्टील यानी चुराना। He was accused of stealing the woman's wallet. Okay, next. उन्होंने प्रतिवादी की बेगुनाही का समर्थन के लिए गवाही दी। He gave the testimony to support the defendant's innocence. ठीक है, जो आरोपी था उसकी बेगुनाही का समर्थन करने के लिए टेस्टिमनी दी यानी गवाही दी, वो भी लिखित रूप में। टेस्टिमनी होती है लिखित रूप में कि स्टेटमेंट देना। उसे धोखाधड़ी का दोषी ठहराया गया था। धोखाधड़ी होती है fraud. She was convicted of fraud, मतलब ट्रिक्स खेलकर किसी से रुपए ले लेना, ठीक है। He she was convicted of fraud, उसे धोखाधड़ी का दोषी ठहराया गया था, ठीक है, धोखे से किसी से पैसे ले लेना। वह बच्चे के अपहरण की कोशिश कर रहा था। He was trying to kidnap the child. Kidnap करना यानी अपहरण करना, एबडक्शन का भी मतलब वही होता है। He was trying to kidnap the child, वह बच्चे के अपहरण की कोशिश कर रहा था। उसने अपने पड़ोसी की हत्या कर दी। हत्या कर दिया यानी खून कर दिया, मर्डर कर दिया। He murdered his neighbour. Neighbour यानी पड़ोसी। He murdered his neighbour, उसने अपने पड़ोसी की हत्या कर दी। ओके, अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट Sentence. उन पर लापरवाही का आरोप लगाया गया। He was charged with negligence. Negligence यानी किसी स्पेशल चीज़ का ध्यान रखने में अगर आप असमर्थ हो जाते हैं तो वो आपकी लापरवाही है, यानी नेग्लिजेंस।
मैं कानून को भली भांति जानता हूँ। भली भांति यानी अच्छे से। I know the law very well. महिलाओं की सुरक्षा के लिए कानून है। There are laws to protect women. Protect यानी सुरक्षा करना, बचाव करना, ठीक है। There are laws to protect women. कानून लिखना आसान है लेकिन लागू करना मुश्किल है। It is easy to write law but difficult to implement. न्यायालय सभी पर कानून लागू करते हैं। Courts of law apply the law to everyone. Apply करना यानी लागू करना। Courts of law apply the law to everyone. एक आदमी ने पिछले महीने पड़ोस के घर को लूट लिया। A man robbed the house next door last month. Rob करना यानी लूट लेना। A man robbed the house next door last month. Well, this is the end of the video. If you like, then hit the like button and subscribe my channel for more informative and interesting video like this.